हेलो दोस्तों, आजकल बहुत से लोग बहुत कम उम्र में ही घुटनों के दर्द, जोड़ों के दर्द, कमर दर्द से पीड़ित हो जाते हैं। अगर आपको भी ऐसी समस्या है कि आप सीढ़ियां नहीं चढ़ सकते, जमीन पर नहीं बैठ सकते, चलने में दिक्कत होती है, उठने बैठने में दिक्कत होती है, जोड़ों में कटकट की आवाज आती है, जोड़ों में दर्द रहता है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही उपयोगी नुस्खा बताने जा रहा हूं, जिससे आपके घुटनों का दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। घुटनों में दर्द होता है तो डॉक्टर के पास जाओ तो वो जाते ही कह देता है कि जी इनकी तो ग्रीस खत्म हो गई है और ग्रीस खत्म हो गई है तो इनका ऑपरेशन करना पड़ेगा और कोई तरीका नहीं है। आप अगर ऑपरेशन से बचना चाहते हैं और जरूर बचना चाहेंगे, क्योंकि prevention is always better than cure, यानी इलाज से बचाव हमेशा बेहतर होता है। जब आप घुटने में दर्द होता है तो आप क्या करते हैं? पेन किलर खाते हैं। पहले शुरू में एक पेन किलर खाने से आपको फर्क पड़ गया, आपको रिलीफ मिल गया, धीरे धीरे करके दो खानी पड़ गई, धीरे धीरे करके तीन खानी पड़ गई। और जब आप ऐसे पेन किलर खाते रहते हैं तो उसके कुछ ना कुछ साइड इफेक्ट होते हैं जो आपको शायद दर्द से कुछ राहत दे रहे हैं, लेकिन अंदर से आपको खोखला कर रहे हैं, अंदर से आपको सौ बीमारियों का घर बनाते जा रहे हैं। सबसे पहले तो पेन किलर खाते ही कॉन्स्टिपेशन तो होना ही होना है, और कॉन्स्टिपेशन होना है तो इसका मतलब है कि आपका मेटाबॉलिज्म धीमा हो गया है, और मेटाबॉलिज्म धीमा होने से आपकी सेहत वैसे भी खराब रहेगी। इसलिए अगर आप इन सभी समस्याओं से बचना चाहते हैं तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें, और इस वीडियो को देखने के बाद आप पाएंगे कि यह नुस्खा ऐसा है, ये जो रेमेडी बताने वाला हूं, जिसे बनाना बहुत ही आसान है, इसमें कोई खर्चा नहीं है, लेकिन यह फायदेमंद है। मैंने इसे कई लोगों को बताया है, कई लोगों को इससे फायदा हुआ है, इसीलिए मैं आज इसे आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। बड़े बुजुर्ग अक्सर कहते हैं कि जब उम्र बढ़ती है तो सबसे पहले जो चीज टूटती है वह है घुटने। घुटनों में दर्द होता है, लेकिन आजकल तो एज का कोई समस्या ही नहीं रही। बिना एज के भी छोटी उम्र में भी घुटने में दर्द हो रहा है, कमर में दर्द हो रहा है। इसका मेन कारण है, पहले तो कारण जान लेते हैं, रेसिपी बाद में मैं आपके साथ शेयर करता हूं। इसका मुख्य कारण है हमारी लाइफस्टाइल, हमारे काम करने का तरीका और हमारा खान पान। ये तीनों चीजें मिलकर हमारी सेहत को बर्बाद कर रही हैं। काम करने का तरीका ऐसा हो गया है कि ज्यादा से ज्यादा काम कंप्यूटर पर ऑनलाइन ही होता है, और कंप्यूटर पर बैठते समय आप कितनी भी आरामदायक कुर्सी ले लें, कितने भी आराम से बैठ जाएं, लेकिन आपका पोस्चर गलत हो जाता है और आपकी हड्डियों का अलाइनमेंट बिगड़ जाता है।
जब वो अलाइनमेंट बिगड़ जाता है तो दर्द होता है। सबसे पहले तो ये होता है, और दूसरा हमारा खान पान या हमारी लाइफस्टाइल हमें मोटा बना रही है, मोटापा बढ़ रहा है। हम जितने मोटे होते जाएंगे हमारी हड्डियां उतनी कमजोर होती जाएंगी। बेचारी हड्डियां क्या करेंगी, वो 50 किलो उठाने के लिए बनी है, और अगर आपकी 80 किलो हो गई तो 80 किलो वजन उठाते उठाते उनकी एज तो अपने आप आधी हो जाएगी। तो ऐसी समस्याओं के कारण घुटनों में दर्द होता है। इसके साथ ही और भी कई कारण हैं, चलिए उनके बारे में भी बात करते हैं। और उन कारणों में से एक है कैल्शियम की कमी। वो भी खान-पान के कारण कैल्शियम अवशोषित नहीं हो पाता, क्योंकि आपके अंदर विटामिन डी की कमी है। आप सारा दिन ऐसी में रहते हैं और आपको पर्याप्त विटामिन डी नहीं मिल रहा है। अगर आपको डी नहीं मिल रहा है, कैल्शियम अवशोषित नहीं हो रहा है और वो भी अवशोषित नहीं हो रहा है, तो आपकी हड्डियां अपने आप कमजोर हो जाएंगी। ये बात बार-बार सामने आती है कि हमारी जीवन शैली हमें बर्बाद कर रही है। सबसे पहला काम जो हमें करना है वो है अपनी जीवन शैली को सुधारना। आयुर्वेद ने सूर्य के साथ उठने और सूर्य के साथ सोने का एक सरल उपाय बताया है, लेकिन आजकल के कामकाजी हालात ऐसे हैं कि आप सूर्य के ढलने के साथ सो नहीं सकते। बचपन में हम अंधेरा होते ही सो जाते थे क्योंकि हमारा खाना शाम को छह बजे तैयार हो जाता था, लेकिन आजकल ऐसे हालात नहीं हैं क्योंकि हमें इन हालातों में, इन परिस्थितियों में खुद को फिट रखना है। तो ये नुस्खा, ये उपाय आपके बहुत काम आने वाला है। कैलिफोर्निया में इस पर एक रिसर्च भी हुई और उसमें पाया गया कि ये फार्मूला हड्डियों के घनत्व को यानी बोन डेंसिटी को बढ़ाने का सबसे अच्छा फार्मूला है। ये फार्मूला गठिया के लिए भी बहुत अच्छा है। जिन लोगों की हड्डियों में गैप है उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है। बच्चों के लिए भी ये अच्छा है, बुजुर्गों के लिए भी ये अच्छा है। इसका मतलब ये है कि इसे कोई भी अपना सकता है, कोई भी इसे खा सकता है और कोई भी अपने आप को फिट रख सकता है। हमारा मकसद है फिट रहना, हमारा मकसद है उस परेशानी से बचना। जब परेशानी होती है तो हमें डॉक्टर के पास भागना पड़ता है ताकि परेशानी ना हो, या फिर कोई ऐसा उपाय हो जो धीरे धीरे परेशानी को हमारी बर्दाश्त से बाहर ना जाने दे और धीरे धीरे हमें सामान्य स्थिति में ले आए। तो ये नुस्खा वही नुस्खा है जो धीरे धीरे आपको सामान्य स्थिति में ले आएगा और दो हफ्तों में ही आपको लगेगा कि अरे वाह, मेरे जोड़ों में और मेरी हड्डियों में बहुत सुधार आ गया है। और जो लोग इस नुस्खे को अपनाएंगे उनके ऑस्टियोपोरोसिस के चांस कम हो जाएंगे। ऑस्टियोपोरोसिस तो आप जानते ही हैं, कहते हैं कि जब हड्डियां बढ़ती हैं तो वो बढ़ती हैं, मतलब वो खोखली हो जाती हैं और उनके टूटने और फ्रैक्चर होने के चांस बढ़ जाते हैं। तो ये नुस्खा आपको ऑस्टियोपोरोसिस से भी बचाएगा, ये नुस्खा आपको गठिया से भी बचाएगा और ये नुस्खा आपको एक हज़ार हेल्थ बेनिफिट देने वाला है। ये बीपी को कंट्रोल करेगा, शुगर को कंट्रोल करेगा और आपके दिल को स्वस्थ बनाएगा। तो चलिए आपको बताते हैं कौन सी रेसिपी बनानी है और कैसे बनानी है। इसे आप जादुई नुस्खा कह सकते हैं, मिरेकल ट्रिक कह सकते हैं, इसको एक मिरेकल टिप भी कह सकते हैं। तो इस टिप को अपनाने के लिए आपको चाहिए हमारा एक देसी अनाज और वो है जौ यानी बर्ली। मैंने पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि किडनी की पथरी के लिए जौ का इस्तेमाल कैसे करें। आपको वो देखना चाहिए, ये बहुत फायदेमंद है। आप चाहें तो मैं आपको वीडियो में लिंक दे दूंगा, वहां से आप वो नुस्खा देख सकते हैं और अपनी किडनी को स्वस्थ रख सकते हैं। आप अपनी किडनी को खराब होने से बचा सकते हैं और इस नुस्खे से आप अपनी हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं और अपनी हड्डियों को खराब होने से बचा सकते हैं। तो यहां भी हमें जौ चाहिए और जौ बहुत सस्ता अनाज है। एक किलो की कीमत पचास रुपए है और आप एक किलो का इस्तेमाल कम से कम तीन महीने तक कर सकते हैं। ये तीन महीने तक आपके काम आएगा। इतनी सस्ती चीज आपको दवाइयों से बचाएगी तो आपको और क्या चाहिए। चलिए बात करते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। आप एक मुट्ठी जौ लीजिए, एक मुट्ठी में करीब पचास ग्राम जौ आएंगे। उसको अच्छे से धो लीजिए, उसको धोना बहुत ज़रूरी है। उसमें कंकड़ पत्थर है उनको निकाल दीजिए, वो बहुत ज़रूरी है। और फिर उसको रात को 500 मिलीग्राम पानी में भिगो दीजिए। आपको 500 मिलीग्राम पानी में 50 ग्राम जौ भिगोना है। उसको 12 घंटे भिगोना है, 12 घंटे से कम नहीं। उसको आप 12 से 14 घंटे भिगो सकते हैं, पर उससे कम नहीं। मान लीजिए आपने उसको रात को भिगोया, फिर 12 घंटे के बाद सुबह उस पानी को एक पैन में डाल दीजिए और उसको पानी के साथ गर्म कर लीजिए। उसको आप उबालेंगे नहीं, उसको आप चाय की तरह गर्म कर लीजिए। एक बार गर्म कर लीजिए, उसको वापस गिलास में डाल दीजिए और अगले सात घंटे के लिए ढक कर रख दीजिए। छह से सात घंटे, यानी कि आपने उसको बारह घंटे भिगोया, पहले आपने उसको छह से सात घंटे भिगोया, फिर आपने उसको ढककर रख दिया। अब इतने समय के बाद आपके हो गए सोलह सत्रह घंटे हो गए। उसके बाद उस पानी को छान लीजिए और पी लीजिए। बस आपको बस इतना करना है। आपको इस उपाय को एक दिन पहले से शुरू करना है, फिर आप इसे अगले दिन इस्तेमाल कर सकते हैं। हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि इसको शीशे के गिलास में आप भिगो के रखें, क्योंकि अगर किसी मेटल के गिलास में भिगोते हैं तो मेटल रिएक्ट कर सकता है। आपको इसे कांच के गिलास या कांच की बोतल में भिगोना है, इसलिए इसे उसी में भिगोएं और 16 घंटे बाद पिए।
इसे पीने की कोई समय सीमा नहीं है कि आपको इसे एक दिन, दो दिन या चार दिन नहीं पीना है। आपको इसे कम से कम पंद्रह दिनों तक लगातार पीना है। उसके बाद आपको फर्क दिखना शुरू हो जाएगा और अगर आप इसे नब्बे दिनों तक पीते हैं तो आपकी समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी, लगभग खत्म हो जाएगी। ये आपके जोड़ों में जो ग्रीस खत्म हो गई थी, उस ग्रीस को वापस पंप अप करेगा, वापस भर देगा। और जैसे सिलिकॉन होता है, सिलिकॉन सिलिकॉन होता है ना, उसको मरोड़ो तोड़ो कुछ भी करो, खराब नहीं होता। ये आपकी हड्डियों में इतनी मजबूती लाएगा। और जब आपकी हड्डियां मजबूत हो जाएंगी, जब आपके जोड़ों में पूरी ग्रीस आ जाएगी, जब उनमें घर्षण नहीं रहेगा, तो दर्द होना बंद हो जाएगा। ये बहुत ही सरल, बहुत ही साधारण और समय से परखा हुआ नुस्खा है जिसे आप आजमा सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आपके घुटनों का मूवमेंट जो बिल्कुल रुक गया था, वो दो से तीन हफ्ते में फिर से शुरू हो जाएगा। आपको उठने बैठने में वो दिक्कत नहीं होगी जो पहले हो रही थी। धीरे धीरे इसमें सुधार होगा। जब इसमें सुधार होने लगे तो अगर आपको सौ प्रतिशत से भी ज्यादा फायदा चाहिए तो टहलना और एक्सरसाइज एक साथ शुरू कर दीजिए, क्योंकि ये उपाय तभी ज्यादा असर करेगा जब आपकी बाकी चीजें भी सही होंगी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप बेकार की चीजें खाते रहें और फिर कहें कि ये उपाय काम नहीं कर रहा, क्योंकि आपको कुछ खाने की चीजों से परहेज करना पड़ेगा, जैसे खट्टा खाना नहीं खाना चाहिए। गठिया में वैसे भी कहा जाता है खट्टा खाना नहीं खाना चाहिए। ऐसा कौन सा खाना है जो खट्टा नहीं खाना चाहिए? आपको अचार, पापड़ इत्यादि नहीं खाने चाहिए। आपको सब्जियों में ज्यादा अमचूर नहीं खाना चाहिए। आपको इमली की चटनी नहीं खानी चाहिए। आपको शाम को दोपहर के बाद दही नहीं खाना चाहिए। आपको दोपहर के बाद लस्सी और छाछ नहीं लेनी चाहिए। आप इसे सुबह ले सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप कुछ चीजों का ध्यान रखते हैं, नियमित रूप से व्यायाम करते रहते हैं, अपने खान पान का ध्यान रखते हैं, आहार में प्रोटीन लेना बहुत जरूरी है और आहार में कार्बोहाइड्रेट लेना भी बहुत जरूरी है, आहार में वसा लेना भी बहुत जरूरी है। जब आप इन चीजों का सेवन करते रहेंगे और इस उपाय को करेंगे तो आपकी हड्डियों में होने वाला दर्द ऐसे गायब हो जाएगा जैसे पहले कभी हुआ ही नहीं था। इसलिए इसे आजमाएं। और जब भी आपको लगे कि हाँ, आप बिल्कुल ठीक हैं, आपकी हड्डियों में काफी सुधार है, तो आप तुरंत मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा महसूस हो रहा है। और इस नुस्खे को ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें, क्योंकि हड्डियों में दर्द और घुटनों में दर्द की यह समस्या एक आम और यूनिवर्सल प्रॉब्लम बन गई है, क्योंकि यहां अधिकतम लोगों का वजन बढ़ गया है जिससे यह समस्या होती है। तो अगर हमारी थोड़ी सी मेहनत से लोगों को फायदा हो सके तो मुझे लगता है यह बहुत अच्छी बात होगी। और इस अच्छी बात के लिए आप मेरी मदद जरूर करेंगे। इसे ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको ये कैसा लगा।
तो अपनी हड्डियों को मजबूत रखिए, अपनी सेहत को अच्छा रखिए, क्योंकि ये पानी जो आप इस तरह से पिएंगे, जौ का पानी, ये बहुत चीजों के लिए अच्छा है। मैंने आपको किडनी स्टोन के बारे में बताया था, उसमें मैंने सेहत से जुड़े फायदों के बारे में भी बताया था। अब मैं आपको फिर से बता रहा हूं कि ये आपके ज्यादा से ज्यादा सेहत लाभ के लिए अच्छा है। ये आपकी स्किन के लिए बहुत अच्छा है। इससे स्किन में निखार आता है क्योंकि आपका शरीर टॉक्सिन फ्री रहता है। जब शरीर में टॉक्सिन नहीं होंगे तो आपकी सेहत, आपकी स्किन, आपके बाल, सब कुछ बहुत अच्छा रहेगा। तो ये बहुत ही सिंपल सी रेमेडी है, इसको अपना के देखिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए हैं और वीडियो पहली बार देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको सभी वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।